यदि हम एक कमरे में बैठे हों और दूसरे कमरे में एक म्यूज़िक सिस्टम बज रहा हो और दरवाज़ा खुला हो तो हम उस म्यूज़िक सिस्टम से आने वाले म्यूज़िक को सुन पाते हैं। वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ध्वनि तरंगे जो उस म्यूज़िक सिस्टम से चल रही हैं, वो बेंड होकर हमारे कानों तक पहुँच जाती हैं। लेकिन यदि उसी कमरे में ध्वनि स्रोत के जगह कोई प्रकाश स्रोत रखा हो तो क्या प्रकाश स्रोत चलकर मुड़कर हमारे आँखों तक पहुँचती है? क्या जो घटना ध्वनि तरंगों के साथ हुई है, वो प्रकाश तरंग के साथ होती है? ये ध्वनि तरंग मुड़कर हमारे कानों तक कैसे पहुँची? इसकी व्याख्या हाइगन्स ने कुछ इस प्रकार करी। जैसे कि हम जानते हैं, ध्वनि तरंग है और तरंग तरंगाग्र के रूप में आगे बढ़ता है। जैसे ही तरंगाग्र इस दरवाजे तक पहुँचता है, इस दरवाजे पर, इस ओपनिंग पर हर एक कण एक सेकेंडरी वेवलेट्स का निर्माण करते हैं और इस प्रकार ये तरंग दूसरे कमरे में भी आगे की ओर बढ़ जाता है, जिसके कारण कुछ तरंगें हमारे कानों तक पहुँचती है और हम उन तरंगों को सुन पाते हैं। प्रकाश भी तो एक तरंग है। हम जानते हैं कि यदि एक कमरे में लाइट सोर्स रखा है और हम किसी दूसरे कमरे में बैठे हैं तो लाइट सोर्स सीधी आगे बढ़ जाती है, वो बेंड होकर हमारी आँखों तक नहीं पहुँचती। तो क्या जो घटना साउंड के साथ हुई, यानी कि ध्वनि तरंगों के मुड़ने की घटना, वो प्रकाश के साथ नहीं होती? यदि दूसरे कमरे में प्रकाश स्रोत रखा हो और वो दरवाजे से आगे बढ़ रहा हो, तो हमको उस कमरे में जहाँ हम बैठे हैं कुछ एरिया ही प्रकाशित नज़र आता है और उसको छोड़कर बाकी एरिया उसकी छाया यानी कि शैडो रीजन हो जाते हैं। तो क्या जिस प्रकार ध्वनि तरंग मुड़कर हमारे कानों तक पहुँच गए, प्रकाश तरंग नहीं मुड़ती? जो घटना ध्वनि तरंगों के साथ हो रही है वो प्रकाश तरंगों के साथ नहीं होती? इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए सबसे पहले साइंटिस्ट फ्रेशनल ने एक प्रयोग किया प्रकाश तरंगों के द्वारा। उन्होंने प्रकाश तरंग के सामने एक अवरोध रखा और ये अवरोध बहुत ही तीक्ष्ण धारदार था और उस प्रयोग का सेटअप कुछ इस प्रकार था। इस प्रकाश स्रोत के सामने एक तीक्ष्ण धार वाला अवरोध था। अब रिजल्ट क्या होना चाहिए? सामने रखा हुआ पर्दा है। हम जानते हैं कि प्रकाश सरल रेखा में गमन करती है, उसके अनुसार रिजल्ट कुछ ऐसा होना चाहिए, जो एरिया इस अवरोध से यदि एक सरल रेखा हम खींचे तो जो एरिया इस अवरोध के ऊपर है वो पूर्ण रूप से प्रकाशित होना चाहिए और जो एरिया इस लाइन के नीचे है वहाँ पर इस अवरोध की छाया बननी चाहिए, यानी कि ये एरिया डार्क होना चाहिए।
लेकिन इस प्रयोग के रिजल्ट कुछ अलग ही थे, चौंकाने वाले। यहाँ पर जो छाया वाली रीजन थी वहाँ पर कुछ प्रकाश ऑलरेडी आ चुका था, यानी कि प्रकाश तरंग ने इस छाया वाले रीजन में अतिक्रमण कर लिया था। और प्रकाश की यही घटना जहाँ पर वो किसी अवरोध से मुड़ जाती है और उसकी छाया में अतिक्रमण कर लेती है, इसे हम व्यतिकरण के नाम से जानते हैं। और अभी इस प्रयोग से हमने देखा कि जो व्यतिकरण की घटना है ये साधारण स्थिति में नहीं होती। यदि इस तीक्ष्णदार धारदार वस्तु की जगह पर अगर कोई सामान्य अवरोध रख दिया गया होता तो वहाँ पर नेचुरली उसकी छाया ही बनती, लेकिन ये वस्तु, ये अवरोध तीक्ष्ण है, धारदार है और इसी कारण ही यहाँ पर विवर्तन की घटना हो रही है। यानी कि विवर्तन की घटना सामान्य स्थिति में नहीं होती। विवर्तन की घटना होने के लिए जो अवरोध है वो तरंग दैर्ध्य की कोटि का होना चाहिए और यही कारण है कि साउंड वेव्स में विवर्तन की घटना आसानी से होती है, क्योंकि साउंड वेव का तरंग दैर्ध्य एक सेंटीमीटर से दस मीटर तक का होता है और इस कोटि का अवरोध आसानी से हमको कमरे में प्राप्त हो जाता है। लेकिन प्रकाश का तरंग दैर्ध्य जो कि सात रंगों में बटा है, यदि हम माध्य रंग पीले को लें तो 5.5 point five into ten to the power minus seven metre होता है और इस कोटि का अवरोध सामान्य स्थिति में प्राप्त नहीं किया जा सकता। अगर इसी घटना में जहाँ पर एक प्रकाश स्रोत कमरे में रखा हुआ है और दूसरे कमरे में हम बैठे हैं और बीच में दरवाज़ा है, इसी दरवाजे को, इसी ओपनिंग को यदि हम बहुत कम कर दें, इतना कि ये कुछ माइक्रोमीटर की कोटि का हो, उस कंडीशन में प्रकाश के विवर्तन की घटना भी हम देख पाएंगे। और जिस क्षेत्र में, जिस रीजन में शैडो मिलनी थी, वहाँ पर प्रकाश मोड़कर उस शैडो में, उस छाया में अतिक्रमण कर लेगी। और इस घटना की व्याख्या न्यूटन के कणिका सिद्धांत के आधार पर कभी भी नहीं की जा सकती। इसके लिए हाइगेंस के तरंग सिद्धांत को ही इस घटना को समझने के लिए अप्लाई करना होगा, जिसके अनुसार जब प्रकाश तरंग उसके एक कोटि के बराबर किसी अवरोध से टकराती है तो वो मुड़ जाती है। यानी कि एक तरंगाग्र जब मुड़ता है तो उस तरंगाग्र के जो एक्सपोज्ड भाग होते हैं उनमें से निकलने वाली द्वितीयक तरंगिकाएं आपस में अध्यारोपित होती हैं और उनके अध्यारोपण के कारण ही यहाँ पर तीव्रता का, ऊर्जा का वितरण होता है, जो कि विवर्तन प्रारूप देता है, जिसके कारण हमें पर्दे पर फिर से चमकीली और काली पट्टी नज़र आने लगती है।
और इस घटना का प्रायोगिक प्रदर्शन दो अलग-अलग वैज्ञानिकों ने किया था, एक फ्रेनल और दूसरा फ्रॉनहोफर। इसके आधार पर इस विवर्तन को हम दो प्रकार में बांटते हैं, फ्रेनल विवर्तन और दूसरा है फ्रॉनहोफर विवर्तन। फ्रेनल विवर्तन में जो प्रयोग किया गया था वो इस कंडीशन में किया गया था कि अवरोध से स्रोत और अवरोध से पर्दे की दूरी सीमित थी। तो जहाँ पर ये कंडीशन हो, यानी कि अवरोध से पर्दे की दूरी और अवरोध से स्रोत की दूरी सीमित होगी, तो वो कहलाता है फ्रेस्नल विवर्तन। और यदि अवरोध से स्रोत की दूरी और पर्दे की दूरी असीमित हुई तो वो कहलाता है फ्रॉनहोफर विवर्तन। अब अवरोध से पर्दे की दूरी और स्रोत की दूरी असीमित होना ये तो प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, क्योंकि यदि हम प्रयोग को लैब में कर रहे हैं इसका मतलब ये है कि सारी चीज़ें एक सीमित दूरी पर ही होंगी, तो फिर उसको असीमित कैसे लिया गया? हम जानते हैं कि कोई भी तरंगाग्र यदि बहुत दूर से आ रहा होता है, चाहे वो गोलीय है चाहे वो समतल है, दूर से आने की स्थिति में उसका एक छोटा सा भाग ही हमको मिल पाता है, या फिर हम यूँ कहें कि दूर आते आते उसकी वक्रता कम हो जाती है। इसके कारण वो एक प्लेन वेव फ्रंट की तरह कार्य करता है, एक समतल वेव फ्रंट की तरह कार्य करता है। और यही स्थिति हम लैब में क्रिएट करते हैं। विवर्तन की घटना को अच्छे तरह से समझने के लिए हम फ्रॉनहोफर के प्रयोग का सेटअप देखते हैं। फ्रॉनहोफर के प्रयोग को अच्छे से समझने के लिए हम किसी भी तरंगाग्र, चाहे वो गोलीय हो चाहे वो बेलनाकार हो, उस पर एक बाई कॉन्वेक्स लेंस का एक्शन देखेंगे, उसका क्या प्रभाव पड़ता है ये देखते हैं। यदि कोई प्रकाश स्रोत इस कॉन्वेक्स लेंस के फोकस पर स्थित हो, ये एक प्रकाश स्रोत बिंदु आकार का है, यानी कि इसमें से गोलीय तरंगाग्र निकल रहे होंगे। जब ये गोलीय तरंगाग्र इस लेंस से टकराते हैं, यदि हम प्रकाश किरण के माध्यम से देखें तो यहाँ पर ये सभी प्रकाश किरण अलग-अलग दिशा में आगे बढ़ रहे हैं इस लेंस के फोकस से। तो ये सारे प्रकाश किरण लेंस से अपवर्तन के पश्चात समांतर हो जाएंगे। इसका मतलब जो वेव फ्रंट इस लेंस से गुजरेगा वो अपवर्तन के पश्चात एक प्लेन वेव फ्रंट बन जाएगा। वैसे ही यदि कोई प्लेन वेव फ्रंट इस लेंस पर पड़ रहा हो तो सारी समांतर प्रकाश किरणें वो अपवर्तन के पश्चात इसके फोकस पर जाकर मिलती हैं। सेम यहाँ पर भी ऐसे ही होगा। तो जो प्लेन तरंगाग्र इस लेंस पर आपतित होगा वो अपवर्तन के पश्चात गोलीय हो जाएगा।
और ऐसा प्रतीत होगा कि एक प्रकाश स्रोत जो कि इस लेंस के फोकस पे रखा हो, ये उससे उत्पन्न हो रहा है। तो इस प्रकार गोलीय तरंगाग्र लेंस पर आपतित होने पर वो समतल बन जाता है और समतल तरंगाग्र लेंस पर आपतित होने पर वो गोलीय बन जाता है। अब इसी कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हुए फ्रॉनहोफर ने डिफ्रैक्शन यानी कि विवर्तन की व्याख्या की। उन्होंने भी अपने प्रयोग में दो लेंस लिए। पहले लेंस के सामने उन्होंने एक प्रकाश स्रोत रखा। माना कि S1 एक प्रकाश स्रोत है। अब इससे निकलने वाला गोलीय तरंगाग्र इस लेंस पर आपतित होगा और उसके बाद ये एक प्लेन वेव फ्रंट में कन्वर्ट हो जाएगा। मान लीजिए इन दोनों लेंसों के बीच में एक स्लिट है जहां से प्रकाश स्रोत को आगे बढ़ना है। अब ये प्रकाश स्रोत इस छोटे से स्लिट से जब गुजरेगी, ये स्लिट भी प्रकाश के तरंग दैर्ध्य की कोटि का ही होगा, तो ये दूसरे लेंस पर आपतित होगी। ये दूसरा लेंस इस प्रकाश किरणों को कन्वर्ज करेगा और इस लेंस के फोकस बिंदु पर ही जहां पर किरणें कन्वर्ज होंगी एक पर्दा रखा गया है जिसकी सहायता से हम विवर्तन प्रारूप को देख सकते हैं। मान लीजिए इस स्लिट की चौड़ाई A है और O एक ऐसा बिंदु है इस पर्दे पर जो इस स्लिट के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पर है, यानी कि स्लिट को दो भागों में बीचों बीच बांटते हुए इससे लंबवत दूरी पर स्थित है। अब जो प्लेन वेव फ्रंट आगे बढ़ रही है, जब इस स्लिट के पास पहुंचेगी तो इस प्लेन वेव फ्रंट पर मौजूद हर एक कण ये द्वितीयक तरंगिकाओं का निर्माण करेंगे और जो वेव ए और बी से इस ओ बिंदु पर पहुंचेगी ये दोनों ही समान दूरी तय करेंगे। इसका मतलब इन दोनों तरंगों के बीच में कोई भी पाथ डिफरेंस, पथ अंतर नहीं होगा और यदि पथ अंतर नहीं हुआ तो इनके बीच में कला अंतर भी शून्य होगा, जिसके कारण इस सेंटर ओ पर उच्चिष्ट की स्थिति प्राप्त होगी, यानी कि मैक्सिमा की स्थिति प्राप्त होगी और ये जो सेंटर पोजीशन है, ओ पोजीशन है, वो प्रकाशित हो जाएगा और इसे हम केंद्रीय दीप्त फ्रिंज के नाम से जानते हैं। मान लीजिए इसी पर्दे पर हम एक और पॉइंट लेते हैं P। ये पॉइंट हम कहीं पर भी ले सकते हैं। अब इस बिंदु पर तीव्रता अधिक होगी या कम होगी वो निर्भर करता है A और B से निकलने वाले तरंगों के पथ अंतर पर, क्योंकि हम देख रहे हैं जो तरंग इस A बिंदु से निकलेगा वो P बिंदु तक जल्दी पहुंच जाएगा और जो B बिंदु से निकलेगा उसको पहुंचने में कुछ समय लगेगा। मान लीजिए इस प्रकार A और B बिंदु से निकलने वाली तरंगें P बिंदु पर पहुंच रही हैं, जो कि CO के साथ थीटा कोण बनाती हुई हैं। अब ए से पी में पहुँचने वाली तरंग और बी से पी में पहुँचने वाली तरंग के बीच में जो पथ अंतर है उसको कैलकुलेट करने के लिए हम ए से लंबवत रेखा ड्रॉ करेंगे इस पी से निकलने वाले तरंग पर। तो ये बी एन ये पथ अंतर को रिप्रेजेंट करता है और ये पथ अंतर बी एन ही तय करता है कि पी बिंदु पर प्रकाश की तीव्रता अधिकतम होगी या न्यूनतम। जो कोण ए बी एन है वो भी थीटा होगा, क्योंकि ये सारी तरंग जो पी बिंदु पर पहुँच रहे हैं वो सी ओ के साथ थीटा कोण बना रहे हैं, इसलिए एंगल बी ए एन भी थीटा होगा। तो अब इस समकोण त्रिभुज बी ए एन में साइन थीटा बराबर B N upon A B और इस ए बी का मान है ए, तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा बी एन अपॉन ए और यहाँ से बी एन बराबर होगा ए साइन थीटा। यही पथ अंतर है। अब मान लीजिए हम पहली स्थिति लेते हैं जहाँ पर ये पथ अंतर ये बी एन बराबर लैम्डा हो। इस स्थिति में हम ए बी से निकलने वाले तरंग को दो भागों में बांटते हैं, ए सी और सी बी। अब इस ए बिंदु से निकलने वाली तरंग, इस सी बिंदु से निकलने वाली तरंग, दोनों के बीच में पथ अंतर लैम्डा बाई टू का होगा। वैसे ही ए से नीचे निकलने वाली तरंग और सी से नीचे निकलने वाली तरंग के बीच में भी पथ अंतर लैम्डा बाई टू का होगा। या यूँ कहें ए सी जो फर्स्ट पोर्शन है ऊपर वाला और जो नीचे वाला पोर्शन है सी बी, इनमें से निकलने वाली तरंगों के बीच में पथ अंतर लैम्डा बाई टू का होगा और इस तरह इनके बीच में विनाशी व्यतिकरण होगा, जिसके कारण P बिंदु पर तीव्रता कम हो जाएगी और इस स्थिति को हम निम्निष्ठ की स्थिति कहते हैं। इस स्थिति के लिए पथ अंतर लैम्डा था, यानी कि बी एन बराबर लैम्डा था, तो हम लिख सकते हैं ए साइन थीटा बराबर लैम्डा। चूँकि थीटा का मान बहुत ही कम है तो हम साइन थीटा के स्थान पर थीटा लिख सकते हैं और यहाँ से थीटा बराबर हो जाएगा लैम्डा अपॉन ए। यदि हम बी एन बराबर टू लैम्डा लेते हैं, यानी कि ये जो स्लिट है ए बी, इसको हम चार बराबर भागों में बांटते हैं, यानी कि ए बी से निकलने वाले तरंग को हम चार बराबर भागों में बांटते हैं, lambda by two, lambda by two, lambda by two, lambda by two. तो प्रत्येक पोर्शन से, यानी कि पहले भाग से निकलने वाले सारे तरंग दूसरे भाग से निकलने वाले सारे तरंग के बीच में लैम्डा बाई टू का अंतर होगा और ये जब आपस में मिलेंगे तो ये विनाशी व्यतिकरण उत्पन्न करेंगे। वैसे ही तीसरे भाग और चौथे भाग से निकलने वाले तरंग भी एक दूसरे से विनाशी व्यतिकरण करेंगे और इसलिए इस स्थिति में भी तीव्रता कम हो जाएगी और हमें निम्निष्ठ की स्थिति प्राप्त होगी, जिसे हम द्वितीय निम्निष्ठ के नाम से जानते हैं। और यदि इसकी कोणीय स्थिति देखें तो थीटा बराबर टू लैम्डा अपॉन ए होगा। और वैसे ही तृतीय निम्निष्ठ के लिए थीटा बराबर थ्री लैम्डा अपॉन ए होगा। और इस प्रकार यदि हम एनवे निम्निष्ठ की कोणीय स्थिति लिखें तो ये होगा थीटा एन बराबर एन लैम्डा अपॉन ए, जहाँ एन का मान वन टू थ्री इस प्रकार आगे बढ़ेगा, जो कि प्रथम, द्वितीय, तृतीय, द्वितीय निम्निष्ठों की स्थिति बताते हैं। अब हम पथांतर बी एन को थ्री लैम्डा बाई टू लेते हैं, यानी कि जो स्लिट ए बी है उससे निकलने वाले तरंग को हम तीन बराबर भागों में बांटते हैं लैम्डा बाई टू के। इस स्थिति में जो लगातार दो भाग हैं उनके बीच के तरंगों का पथांतर देखें तो वो लैम्डा बाई टू होगा। जैसे कि ए से निकलने वाली तरंग और सी से निकलने वाली तरंग, इन दोनों के बीच का डिफरेंस लैम्डा बाई टू होगा। इसी प्रकार ए से जो नेक्स्ट बिंदु है और सी से जो नेक्स्ट बिंदु है वहाँ से जो तरंग निकलेंगी उनके बीच का पथांतर भी लैम्डा बाई टू होगा, यानी कि ये दोनों पोर्शन विनाशी व्यतिकरण उत्पन्न करेंगे। केवल नीचे वाला भाग बच जाएगा, यानी कि इन तीन भागों में से केवल एक ही भाग बचेगा जो संपोषी व्यतिकरण उत्पन्न करेगा, और इसी कारण इस P बिंदु पर उच्चिष्ट प्राप्त होगा, यानी कि प्रकाश की तीव्रता प्राप्त होगी। और इस उच्चिष्ट को हम प्रथम द्वितीयक उच्चिष्ट के नाम से जानते हैं। जो केंद्र में उच्चिष्ट प्राप्त हुआ था वो केंद्रीय उच्चिष्ट, उसके बाद जितने भी उच्चिष्ट प्राप्त होंगे वो सारे द्वितीयक उच्चिष्ट यानी कि सेकेंडरी मैक्सिमाज होंगे। अब ये पहला वाला द्वितीयक उच्चिष्ट किस स्थिति में प्राप्त होगा, इसकी कोणीय स्थिति क्या होगी? हमने देखा बी एन बराबर ए साइन थीटा है और हमने बी एन बराबर यहाँ पे थ्री लैम्डा बाई टू लिया, यानी कि ए साइन थीटा बराबर होगा थ्री लैम्डा बाई टू। यदि थीटा का मान बहुत ही कम हो तो साइन थीटा के स्थान पर केवल थीटा लिख सकते हैं। तो ए साइन थीटा बराबर होगा थ्री लैम्डा बाई टू और यहाँ से थीटा बराबर होगा three lambda by two A, और ये पहले द्वितीयक उच्चिष्ट की कोणीय स्थिति को बताता है।
यदि हम बी एन बराबर फाइव लैम्डा बाई टू ले, यानी कि जो पथ अंतर है वो फाइव लैम्डा बाई टू हो, उस कंडीशन में जो स्लिट ए बी है उससे निकलने वाले तरंग को हम पाँच बराबर भागों में बांटेंगे लैम्डा बाई टू के, जिनमें से दो लगातार भाग जो हैं, जैसे कि ये पहला वाला पोर्शन और ये दूसरा वाला पोर्शन, इससे निकलने वाले सेकेंडरी वेव्स एक दूसरे के साथ विनाशी व्यतिकरण उत्पन्न करेंगे क्योंकि इनके बीच का अंतर लैम्डा बाई टू है। वैसे ही थर्ड पोर्शन और फोर्थ पोर्शन से निकलने वाले वेव भी एक दूसरे के साथ विनाशी व्यतिकरण उत्पन्न करेंगे क्योंकि इनके बीच का अंतर भी लैम्डा बाई टू है। लेकिन यहाँ पर बच जाएगा पांचवा पोर्शन जो कि संपोषी व्यतिकरण उत्पन्न करेगा और इसी कारण हमें पर्दे पर उच्चिष्ट प्राप्त होगा और ये उच्चिष्ट द्वितीय द्वितीयक उच्चिष्ट कहलाएगा, यानी कि सेकेंड सेकेंडरी मैक्सिमा। अब इसकी कोणीय स्थिति क्या होगी? तो बी एन बराबर ए साइन थीटा था और अभी हमने बी एन बराबर फाइव लैम्डा बाई टू लिया, यानी कि ए साइन थीटा बराबर फाइव लैम्डा बाई टू, और यहाँ भी थीटा का मान बहुत कम है इसलिए हम लिख सकते हैं ए साइन थीटा बराबर फाइव लैम्डा बाई टू और थीटा बराबर five lambda upon two A. और इसी प्रकार एनवे उच्चिष्ट की कोणीय स्थिति होगी थीटा एन बराबर two n plus one lambda by two A. यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो उच्चिष्ट है वो लैम्डा बाई टू ए का विषम गुणक है, तो यहाँ पर हमने टू एन प्लस वन लिख दिया, जहाँ एन का मान one two three and so on आगे रखते जाने पर हमें पहला द्वितीयक उच्चिष्ट, दूसरा द्वितीयक उच्चिष्ट, तीसरा द्वितीयक उच्चिष्ट प्राप्त होते जाता है और ये उच्चिष्ट केंद्रीय उच्चिष्ट के दोनों ओर प्राप्त होते हैं। अब केंद्रीय उच्चिष्ट से इन उच्चिष्टों और निम्निष्ठों की दूरी कितनी होगी पर्दे पर, ये ज्ञात करेंगे। निम्निष्ठ की स्थिति के लिए यदि हम इस चित्र को देखें, मान लीजिए निम्निष्ठ y दूरी पर केंद्र से प्राप्त हो रहा है, तो इस चित्र अनुसार tan theta equal to होगा y upon D, यानी कि लंब बटे आधार। और चूंकि यहाँ पे थीटा का मान बहुत कम है इसलिए tan theta बराबर भी थीटा होगा, तो हम लिख सकते हैं थीटा बराबर y upon D. और इस निम्निष्ठ की कोणीय स्थिति थीटा बराबर थी n lambda upon A.
तो यहाँ हम लिखेंगे y upon D बराबर n lambda upon A और यहाँ से y का मान प्राप्त होगा n lambda d upon A. वैसे ही सेंटर से द्वितीयक उच्चिष्ठों की दूरी ज्ञात करने के लिए भी हम चित्र को देखें, माना कि ये उच्चिष्ठ y दूरी पर है तो यहाँ पर भी tan theta बराबर y upon D होगा, या कह सकते हैं थीटा बराबर y upon D. पर उच्चिष्ठ की जो कोणीय स्थिति थी वो थीटा बराबर two n plus one lambda upon two A है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं y upon D two n plus one lambda upon two A और y बराबर होगा two n plus one lambda d upon two A. और यही केंद्र से उच्चिष्ठों की दूरी होगी। अब हम उच्चिष्ठ की चौड़ाई ज्ञात करेंगे। किसी भी द्वितीयक उच्चिष्ठ की चौड़ाई दो क्रमागत निम्निष्ठों के बीच की दूरी होगी। माना कि की स्थिति yn बराबर n lambda d upon A है, तो इससे हम एक आगे का निम्निष्ठ भी ले सकते हैं, इससे एक कम वाला निम्निष्ठ भी ले सकते हैं। माना कि हमने इससे एक पहले का निम्निष्ठ लिया है, यानी कि yn minus one और उसकी स्थिति yn minus one होगी बराबर n minus one lambda d upon A. अब हम इन दोनों का अंतर निकालते हैं, यानी कि मैक्सिमम की जो चौड़ाई होगी बीटा मैक्सिमम बराबर y n minus y n minus y n minus one, और इस पूरे समीकरण को हल करेंगे तो हमें मिलेगा लैम्डा डी अपॉन ए, यानी कि सारे उच्चिष्ठों की चौड़ाई एक समान होगी। क्योंकि यहाँ हम देखें लैम्डा इस प्रयोग में नियतांक था, पर्दे की दूरी नियत है, इस स्लिट की दूरी भी नियत है, तो यानी इस उच्चिष्ठ की चौड़ाई भी एक समान होगी। वैसे ही यदि हम निम्निष्ठ की चौड़ाई ज्ञात करें तो ये दो क्रमागत उच्चिष्ठों के बीच का अंतर होगी। मान लीजिए एनवा उच्चिष्ठ की स्थिति yn बराबर है two n plus one lambda d upon two A और इससे पहले का उच्चिष्ठ की स्थिति है yn minus one, जिसको हम समीकरण से देंगे two n minus one plus one lambda d upon two A. इस n के स्थान पर हमने n minus one लिखा है। तो जो निम्निष्ठ की चौड़ाई होगी, जिसे हम बीटा मिनिमम से दर्शा रहे हैं, ये होगा y n minus y n minus one और इसको पूरे को हल करने पर हमें बीटा मिनिमम का मान मिलेगा लैम्डा डी अपॉन ए। यहाँ पर लैम्डा डी और ए सारे नियतांक हैं, इसका मतलब निम्निष्ठ की चौड़ाई भी एक समान होगी। और यूँ कह सकते हैं हम कि विवर्तन का प्रारूप जो प्राप्त होता है उसमें उच्चिष्ठों और निम्निष्ठों की चौड़ाई एक समान होती है। अब इस केंद्रीय उच्चिष्ठ की चौड़ाई ज्ञात करेंगे। केंद्रीय उच्चिष्ठ के दोनों ओर हमें मिनिमा प्राप्त हो रहा है, यानी कि निम्निष्ठ प्राप्त हो रहे हैं। तो केंद्र से एक निम्निष्ठ की दूरी का यदि हम दुगना करें तो ये दोनों ही निम्निष्ठों के बीच का अंतर होगी। इसलिए केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई बीटा ज़ीरो बराबर होगा two lambda D upon A. या हम यूँ कह सकते हैं जो केंद्रीय उच्चिष्ठ की चौड़ाई है वो बाकी उच्चिष्ठों की चौड़ाई से दुगनी होती है। इस प्रकार जो व्यतिकरण प्रारूप प्राप्त होता है उसमें केंद्रीय उच्चिष्ठ की चौड़ाई दुगनी होती है और बाकी निम्निष्ठ और द्वितीयक उच्चिष्ठों की चौड़ाई एक समान होती है। इस केंद्रीय उच्चिष्ठ की कोणीय चौड़ाई कितनी होगी? मान लीजिए इसे हम फाई से दर्शा रहे हैं तो फाई बराबर होगा टू लैम्डा अपॉन डी। और इस प्रकार इस मैथमेटिकल कैलकुलेशन के बाद अलग-अलग सूत्रों में हम पहुँचे हैं, जहाँ पर हमने उच्चिष्ठों और निम्निष्ठों की चौड़ाई निकाली है, इसकी कोणीय स्थिति बताई है। इसके आधार पर कुछ निष्कर्ष निकलकर सामने आते हैं, जैसा कि उच्चिष्ट और निम्निष्ठ की चौड़ाई समान होती है, केवल केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई ही उच्चिष्ट और निम्निष्ठ की चौड़ाई की दुगनी होती है। सूत्र अनुसार हम देखें तो जो उच्चिष्ठों और निम्निष्ठों की चौड़ाई है वो समानुपाती होती है लैम्डा के, यानी कि प्रकाश के तरंग दैर्ध्य के। इसका मतलब ये है कि यदि इसी प्रयोग को लाल रंग के लिए किया जाए तो विवर्तन प्रारूप में चौड़ी चौड़ी पट्टियाँ नज़र आती हैं, जबकि इसी को बैगनी रंग के लिए किया जाए तो इसमें जो पट्टियाँ हैं वो पतली नज़र आएंगी, मतलब इसमें उच्चिष्ठों और निम्निष्ठों की चौड़ाई कम नज़र आएगी। इसी सूत्र से हम देखें तो जो उच्चिष्ठ और निम्निष्ठ की चौड़ाई है वो स्लिट की चौड़ाई के भी व्युत्क्रम अनुपाती है, यानी कि स्लिट की चौड़ाई अधिक होगी तो उच्चिष्ठों और निम्निष्ठों की चौड़ाई कम होगी और स्लिट की चौड़ाई कम होगी तो उच्चिष्ठों और निम्निष्ठों की चौड़ाई अधिक होगी। या यूँ कहे कि जैसे जैसे हम स्लिट को चौड़ा करते जाते हैं तो फ्रिंज तो उच्चिष्ठों और निम्निष्ठों की चौड़ाई धीरे धीरे घटने लगती है। और यही कारण था कि जब एक कमरे पर व्यक्ति बैठा हुआ था और दूसरे कमरे में प्रकाश स्रोत बाहर आ रहा था एक बड़े दरवाजे से, तो वहाँ पर सारे द्वितीयक उच्चिष्ठों की चौड़ाई बिल्कुल कम हो चुकी थी या यूँ कहे शून्य हो गई थी, केवल वहाँ पर बचा था केंद्रीय उच्चिष्ट। और यही कारण है कि दीवार पर कुछ एरिया प्रकाशित था और उसके अलावा बाकी शैडो रीजन था। इस तरह तीक्ष्ण धार वाले अवरोध से टकराने पर जो परिणाम मिले, वैसे ही सिमिलर परिणाम तब भी हमको प्राप्त हुए जब प्रकाश कोई छोटे से छिद्र या स्लिट से गुजर रही हो और ये छिद्र और स्लिट प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की कोटि का हो। साथ ही प्रकाश के मार्ग में कोई छोटा सा अवरोध आ गया जो कि उसकी तरंग दैर्ध्य की कोटि का था, उस कंडीशन में भी हमको इसी प्रकार के परिणाम प्राप्त हुए। जैसा कि यहाँ पर हम देख रहे हैं एक छोटा सा छिद्र है और यहाँ से प्रकाश को गुजरना है और दूसरे कंडीशन में हम देख रहे हैं कि एक छोटा सा अवरोध है जो प्रकाश के मार्ग में रखा है। अब प्रकाश के कणिका सिद्धांत के आधार पर क्या होना चाहिए था कि जो गैप या ओपनिंग यहाँ पर दिख रहा है वहाँ से प्रकाश को गमन करते हुए आगे बढ़ जाना चाहिए था और पर्दे पर कुछ एरिया प्रकाशित दिखता और इसके दोनों ओर उसकी ज्यामितीय छाया मिलती और इस केस में प्रकाश बीच में से इस अवरोध पर रुक जाता और इसके दोनों ओर प्रकाशित एरिया दिखता। पर हुआ क्या, जहां पर कंप्लीट डार्कनेस दिखना चाहिए था वहां पर प्रकाश का अतिक्रमण हो गया और वहां पर प्रकाश की तीव्रता में पुनर्वितरण हो गया, कहीं तीव्रता अधिक दिखने लगी और कहीं पर कम। वैसे ही जहां पर इस अवरोध के कारण एक कंप्लीट डार्क एरिया दिखना चाहिए था वहां पर प्रकाशित एक धब्बा नजर आया। मतलब प्रकाश की किरण इन किनारों से टकराकर मुड़ती हुई उस शैडो रीजन पे पहुंच गई और इस प्रकार वहां पर भी प्रकाश की तीव्रता का पुनर्वितरण देखने को मिला। इस प्रकार हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि प्रकाश के सामने यदि कोई तीक्ष्ण धारदार अवरोध आ जाए या फिर कोई छोटा सा छिद्र या स्लिट आ जाए जिसकी ओपनिंग या उसका आकार इस प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की कोटि का हो, जिसमें प्रकाश साधारण तरीके से व्यवहार नहीं करती बल्कि वहां पर एक नई घटना उत्पन्न होती है जिसे हम विवर्तन के नाम से जानते हैं। और वहां पर सिर्फ छाया बनने के स्थान पर उस छाया में प्रकाश का अतिक्रमण हो जाता है, जिसके कारण हमें एक नया प्रतिरूप प्राप्त होता है और इसे हम विवर्तन प्रतिरूप कहते हैं। अभी हमने विवर्तन की घटना का सिद्धांत देखा, इसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन देखा, उच्चिष्ठों और निम्निष्ठों की स्थिति देखी, इनकी चौड़ाई देखी। अब इसे हम ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं। हम यहाँ पर y अक्ष में तीव्रता लेंगे और x अक्ष में कोणीय स्थिति।
हम ये जानते हैं कि केंद्र पर स्लिट से आने वाली सभी तरंगिकाएँ समान कला में पहुँचती हैं और इसीलिए यहाँ पर व्यतिकरण संपोषी होता है और तीव्रता अधिकतम होती है। तो केंद्र पर हम अधिकतम तीव्रता प्लॉट करेंगे और इस केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई दुगनी होती है तो हम इसे मोटा बनाएँगे। जो कोणीय स्थिति बनाई है हमने एक्स अक्ष पर, इस कोणीय स्थिति में हम सेंटर पे ज़ीरो लिखेंगे और दोनों ही ओर lambda by A, three lambda by two A, two lambda by A, five lambda by two A और इस प्रकार स्थितियों को प्लॉट करते जाएँगे। हम जानते हैं lambda by A, two lambda by A, three lambda by A ऐसी कोणीय स्थिति में निम्निष्ठ प्राप्त होता है और three lambda by two A, five lambda by two A, seven lambda by two A इन कोणीय स्थितियों पर द्वितीयक उच्चिष्ठों की स्थिति होती है। तो पहला द्वितीयक उच्चिष्ट, पहले द्वितीयक उच्चिष्ट की तीव्रता कितनी होगी? हम जान रहे हैं कि पहले द्वितीयक उच्चिष्ट में स्लिट को हमने तीन भागों में बांटा था, जिसमें से दो भाग तो विनाशी व्यतिकरण के कारण एक दूसरे के प्रभाव को नष्ट कर दिए, लेकिन एक भाग से आने वाली तरंगिकाओं के बीच में संपोषी व्यतिकरण हुआ था और यही प्रथम द्वितीयक उच्चिष्ट का निर्माण कर रहे थे। तो प्रथम द्वितीयक उच्चिष्ट की तीव्रता केंद्रीय उच्चिष्ट से कम होगी, क्योंकि यहाँ पे तीन का सिर्फ एक ही भाग हमने लिया है और ये उच्चिष्ट प्राप्त होता है three lambda by two A. तो जब हम द्वितीयक उच्चिष्ट को ग्राफ में रिप्रेजेंट करेंगे तो इसकी तीव्रता केंद्रीय तीव्रता से कम होगी, इसीलिए इसको थोड़ा हम कम बनाएँगे। उसके बाद टू लैम्डा बाई ए पर तो निम्निष्ठ ही था। अब द्वितीय द्वितीयक उच्चिष्ट ये किस स्थिति में प्राप्त हो रहा था? ये five lambda by two A की कोणीय स्थिति में प्राप्त हो रहा था और इस समय हमने स्लेट को पाँच बराबर भागों में बांटा था, जिसमें चार भाग एक दूसरे से विनाशी व्यतिकरण करते हुए एक दूसरे के प्रभाव को नष्ट कर रहे थे। इन पाँच भागों में से एक ही भाग से आने वाली तरंगिकाएँ संपोषी व्यतिकरण करके उच्चिष्ट का निर्माण कर रही थी। इसका मतलब जो द्वितीय द्वितीयक उच्चिष्ट होगा उसकी तीव्रता और भी कम हो जाएगी और इसलिए जब हम इसको ग्राफ में प्लॉट करेंगे तो इसे प्रथम द्वितीयक उच्चिष्ट से और भी कम बनाएँगे। इसी प्रकार जो नेक्स्ट द्वितीयक उच्चिष्ट होगा उसकी तीव्रता और भी कम होगी, क्योंकि ये सात भागों में से केवल एक भाग के संपोषी व्यतिकरण से बनी होंगी। और इस प्रकार विवर्तन प्रतिरूप को जब ग्राफीय रूप में देखें तो केंद्र पर तीव्रता अधिक होती है और ये तीव्रता दोनों ओर धीरे-धीरे घटती जाती है और फिर बिल्कुल शून्य हो जाती है।
और इस प्रकार पर्दे में छोटे से एरिया पर हमको विवर्तन प्रतिरूप प्राप्त होता है। अगर इसी प्रयोग को हम श्वेत प्रकाश से करते तो क्या होता? हम जानते हैं कि केंद्र पर सभी बिंदुओं से आने वाली तरंगिकाएं एक साथ मिल रही हैं, समान कला में मिल रही हैं, तो उस कंडीशन में सभी रंगों का केंद्रीय उच्चिष्ट एक के ऊपर एक ही प्राप्त होता और इसलिए केंद्रीय उच्चिष्ट तो श्वेत होता, लेकिन जो बाकी उच्चिष्ट होते वो सारे रंगीन हो जाते, क्योंकि प्रकाश सात रंगों से बटा हुआ है और जो उच्चिष्टों की चौड़ाई है वो तरंग दैर्ध्य के समानुपाती होती है, यानी लाल रंग के जितने भी उच्चिष्ट होंगे उनकी चौड़ाई अधिक होगी, बैंगनी रंग की कम, और इसी प्रकार बाकी रंगों की बैंगनी से लाल के बीच में होगी। तो सारे रंगों के उच्चिष्ट एक के ऊपर एक इस प्रकार अतिव्याप्त हो जाएंगे कि बाकी उच्चिष्ट केवल रंगीन नजर आएंगे। इस विवर्तन प्रतिरूप को सिर्फ लैब में ही नहीं देखा जा सकता। यदि आपको विवर्तन प्रतिरूप देखना हो तो आप घर पर भी देख सकते हैं। विवर्तन प्राप्त करने के लिए हमको एक छोटा सा छिद्र या स्लिट चाहिए जिसमें से प्रकाश को गुजारना है, ताकि हम पर्दे पर विवर्तन प्रतिरूप देख सकें। तो इसके लिए हम दो धारदार ब्लेड लेंगे। दोनों धारदार ब्लेडों को कुछ इस प्रकार जोड़ेंगे कि उनकी बीच की दूरी बहुत ही कम हो, और यदि उसके सामने एक बल्ब रख दें तो इस बल्ब से निकलने वाला प्रकाश यूं मानकर चलिए कि एक तीक्ष्ण स्लिट से होकर गुजर रहा है और ये स्लिट के किनारों से मुड़ जाएगा और यही विवर्तन प्रतिरूप इस स्क्रीन पर देगा, जिसमें से बीच में सेंटर में तो आपको एक केंद्रीय, अ, उच्चिष्ट मिलेगा, मतलब बिल्कुल प्रकाशित एरिया मिलेगा, और उसके दोनों तरफ रंगीन उच्चिष्ट दिखेंगे। इस प्रकार विवर्तन प्रतिरूप आप घर में भी देख सकते हैं। और इस विवर्तन प्रतिरूप को और स्पष्ट देखना हो तो वहाँ पे बल्ब के स्थान पर हम एक लेज़र लाइट ले सकते हैं, जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं, अ, खिलौनों के रूप में, जैसे कि की रिंग वगैरह में रहता है। तो वहाँ पर हम लाल रंग का लेज़र लाइट भी यूज़ कर सकते हैं। इस, अ, दो ब्लेड के बीच में जो स्लिट बनी है उस पर यदि इस लाल रंग के प्रकाश को डाला जाए तो ये व्यतिकरण प्रारूप दीवार पर आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही खूबसूरत होगा। इस लाल रंग के लेज़र लाइट को जब इन दोनों ब्लेड के बीच में स्लिट जो बनी उस पर डालेंगे तो बिल्कुल वैसा ही विवर्तन, अ, प्रतिरूप प्राप्त होगा जैसा कि लैब में प्राप्त होता था। हमने लाल रंग का लेज़र इसलिए लिया है क्योंकि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, तो इससे जो विवर्तन प्रतिरूप मिलेगा उसमें उच्चिष्ठों की चौड़ाई अधिक होगी, निम्निष्ठों की चौड़ाई अधिक होगी। इसके कारण विवर्तन, अ, जो प्रतिरूप है बहुत ही स्पष्ट और खूबसूरत होगा, जिसको आप आसानी से देख सकेंगे।
और आप भी प्रकाश के तरंग सिद्धांत से जुड़ी इस विवर्तन की घटना को आसानी से समझ पाएंगे। प्रकाश के तरंग सिद्धांत पर आधारित ये दो घटनाएं, व्यतिकरण और विवर्तन।
अब हम व्यतिकरण और विवर्तन में अंतर स्पष्ट करते हैं। व्यतिकरण, विवर्तन। दो कला संबद्ध स्रोतों से चलने वाली तरंगिकाओं के अध्यारोपण के कारण व्यतिकरण प्रतिरूप प्राप्त होता है। एक ही तरंगाग्र के विभिन्न बिंदुओं से चलने वाली तरंगिकाओं के अध्यारोपण के कारण विवर्तन प्रतिरूप प्राप्त होता है। इसमें समस्त दीप्त फ्रिंजों की तीव्रता एक समान होती है। केंद्रीय उच्चिष्ट की तीव्रता अधिकतम होती है। द्वितीयक उच्चिष्टों की तीव्रता क्रमशः घटती जाती है। इसमें समस्त दीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई एक समान होती है। इसमें एक केंद्रीय दीप्त उच्चिष्ट होता है जिसकी चौड़ाई द्वितीयक उच्चिष्टों की चौड़ाई से दुगनी होती है। इसमें दीप्त और अदीप्त फ्रिंजों के बीच विपर्यास यानी कि कॉन्ट्रास्ट अच्छा होता है। इसमें उच्चिष्ट और निम्निष्ठ के बीच विपर्यास उतना अच्छा नहीं होता। इसमें दीप्त या अदीप्त फ्रिंजों की संख्या अधिक होती है। इसमें उच्चिष्ठों या निम्निष्ठों की संख्या कम होती है। व्यतिकरण प्रतिरूप में लैम्डा बाई ए कोण पर दीप्त फ्रिंज प्राप्त होती है, जहां ए दोनों स्लिटों के बीच की दूरी है। विवर्तन प्रतिरूप में लैम्डा बाई ए कोण पर प्रथम निम्निष्ठ प्राप्त होता है, जहां ए एकल स्लिट की चौड़ाई है।
आपने साबुन का बुलबुला देखा होगा। साबुन का पानी तो रंगहीन होता है, लेकिन जो उसका बुलबुला होता है वो रंगीन होता है। वैसे ही यदि रोड पर या पानी पर अगर पेट्रोल की एक परत गिर जाए, उस पेट्रोल की परत को आप देखेंगे तो वो भी रंगीन दिखता है। साथ ही किसी बल्ब को यदि आप किसी पतले कपड़े से देखें, जैसे कि दुपट्टा हो या रुमाल हो, तो वो बल्ब भी रंगीन नज़र आता है। यहाँ पर साबुन के बुलबुले में रंग, इस पेट्रोल की थिन फिल्म में रंग और इस, अ, रुमाल या दुपट्टे से देखे जाने पर बल्ब में रंग। डेली लाइफ से जुड़े इस तीनों एग्जाम्पल्स में क्या प्रकाश से जुड़ी एक ही घटना हो रही है? इसको समझते हैं। जब हम बल्ब को रुमाल से या किसी पतले दुपट्टे से देखते हैं, जहां से आसानी से प्रकाश की किरण आर पार हो सकती है, उस कंडीशन में बल्ब से निकला हुआ प्रकाश इस कपड़े के छोटे-छोटे छिद्रों से होकर गुजर रहा होता है और ये छोटे छिद्र के किनारों से वो मुड़ जाता है और इन किनारों से मुड़ जाने पर कौन सी घटना होती है? विवर्तन की। मतलब जो बल्ब में रंग दिख रहा है कपड़े से पार होने के बाद, वो विवर्तन की घटना है। अब बचे दो और एग्जाम्पल, साबुन का बुलबुला और पेट्रोल की परत।
जब प्रकाश इस साबुन के बुलबुले या फिर इस पेट्रोल के पर आपतित होती है, उस समय यह साबुन का बुलबुला या फिर पेट्रोल की, की जो परत है वो एक थिन फिल्म की तरह काम करती है। थिन फिल्म मतलब ये एक ऐसा पारदर्शी माध्यम होगा जो कि बहुत ही पतला होगा और इसकी दो सतहें होंगी। मान लीजिए जो पेट्रोल रोड में बिखरा हुआ है, ये पानी की सतह पर फैला हुआ है, इसकी दो सतह है x1 और x2। इस फिल्म की मोटाई T है और ये पेट्रोल माध्यम का अपवर्तनांक म्यू है। अब इस प्रकाश का आंशिक रूप से परावर्तन भी होगा और आंशिक रूप से अपवर्तन भी होगा, यानी कि ये ए आर वन के रूप में आंशिक रूप से परावर्तित होगी और ए बी के रूप में ये अपवर्तित होकर आगे बढ़ेगी इस थिन फिल्म के अंदर। इस थिन फिल्म के अंदर बी बिंदु पर फिर से इस प्रकाश में दो घटनाएं होंगी, एक अपवर्तन और दूसरा परावर्तन। अब यही प्रकाश BC के रूप में परावर्तित होकर एक्स सतह की ओर वापस चली गई, जबकि बी टी वन के रूप में अपवर्तित होकर इस माध्यम से पारगमित हो गई। बिंदु सी पर वापस प्रकाश की दो घटना होगी, ये अपवर्तित होकर ये सी से are to के रूप में इस फिल्म से बाहर निकल जाएगी, जबकि सी डी के रूप में वापस इस फिल्म के अंदर रिफ्लेक्ट होकर डी बिंदु तक पहुंचेगी और फिर इस डी बिंदु से यह प्रकाश डी टी के रूप में इस पेट्रोल की थिन फिल्म से पारगमित हो जाएगा। इस चित्र के अनुसार ए आर वन और सी आर टू ये दोनों ही परावर्तित प्रकाश हैं जो कि एक दूसरे के समांतर हैं, और बी टी वन और डी टी टू ये पारगमित प्रकाश है जो कि इस पेट्रोल की फिल्म से बाहर निकल चुकी है और ये भी एक दूसरे के समांतर है। अब इन्हीं प्रकाशों के बीच में व्यतिकरण होता है जिसके कारण एक रंगीन प्रतिरूप हमको देखने को मिलता है। ये समांतर रिफ्लेक्टेड लाइट और ये समांतर ट्रांसमिटेड लाइट, इनके बीच में जब अध्यारोपण होता है तभी एक रंगीन प्रतिरूप देखने को मिलता है और ये रंगीन प्रतिरूप इन अध्यारोपण के पश्चात प्राप्त संपोषी और विनाशी व्यतिकरण के कारण ही होता है। परावर्तित प्रकाश में व्यतिकरण की शर्त अलग है और पारगमित प्रकाश में व्यतिकरण की शर्त अलग है।
जो परावर्तित प्रकाश है उसमें संपोषी व्यतिकरण के लिए two mu T cos R बराबर two n plus one lambda by two होना चाहिए, जहाँ पे एन का मान zero, one, two, three and so on आगे होता है। यहाँ पर म्यू हम जानते हैं कि इस पेट्रोल का अपवर्तनांक है और टी इसकी मोटाई, और ये जो आर है ये अपवर्तन कोण है और लैम्डा यहाँ पर उपयुक्त प्रकाश का तरंग दैर्ध्य है। और विनाशी व्यतिकरण के लिए two mu T cos R बराबर एन लैम्डा होना चाहिए, जहाँ पर एन का मान ज़ीरो, वन, टू, थ्री इस प्रकार आगे बढ़ता है। लेकिन वहीं पर पारगमित प्रकाश के लिए यानी कि बी टी वन और डी टी टू के लिए संपोषी व्यतिकरण की शर्त है two mu T cos R बराबर एन लैम्डा, जहां एन का मान ज़ीरो, वन, टू, थ्री होता है। और विनाशी व्यतिकरण के लिए two mu T cos R बराबर two n minus one lambda by two है, जहां एन बराबर वन, टू, थ्री होता है। इस प्रकार हम देखें कि परावर्तित प्रकाश में जहां दीप्त फ्रिंज मिलेगा वहां पारगमित प्रकाश का अदीप्त फ्रिंज मिलेगा, और जहां परावर्तित प्रकाश के लिए अदीप्त फ्रिंज होगा वहां पारगमित प्रकाश का दीप्त फ्रिंज होगा। और इस प्रकार व्यतिकरण के पश्चात ये पूरी पेट्रोल की थिन फिल्म रंगीन हो जाती है। और सेम यही कॉन्सेप्ट लगता है साबुन के बुलबुले के लिए भी। इस प्रकार साबुन की फिल्म का रंगीन दिखना या पेट्रोल की फिल्म का रंगीन दिखना ये प्रकाश की व्यतिकरण की घटना पर आधारित है, जो कि प्रकाश के अपतन कोण और इस फिल्म की मोटाई पर निर्भर करती है।
अब हम व्यतिकरण और विवर्तन में अंतर स्पष्ट करते हैं। व्यतिकरण, विवर्तन। दो कला संबद्ध स्रोतों से चलने वाली तरंगिकाओं के अध्यारोपण के कारण व्यतिकरण प्रतिरूप प्राप्त होता है। एक ही तरंगाग्र के विभिन्न बिंदुओं से चलने वाली तरंगिकाओं के अध्यारोपण के कारण विवर्तन प्रतिरूप प्राप्त होता है। इसमें समस्त दीप्त फ्रिंजों की तीव्रता एक समान होती है। केंद्रीय उच्चिष्ट की तीव्रता अधिकतम होती है। द्वितीयक उच्चिष्ठों की तीव्रता क्रमशः घटती जाती है। इसमें समस्त दीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई एक समान होती है। इसमें एक केंद्रीय दीप्त उच्चिष्ट होता है, जिसकी चौड़ाई द्वितीयक उच्चिष्टों की चौड़ाई से दुगनी होती है। इसमें दीप्त और अदीप्त फ्रिंजों के बीच विपर्यास यानी कि कॉन्ट्रास्ट अच्छा होता है। इसमें उच्चिष्ट और निम्निष्ठ के बीच विपर्यास उतना अच्छा नहीं होता। इसमें दीप्त या अदीप्त फ्रिंजों की संख्या अधिक होती है। इसमें उच्चिष्ठों या निम्निष्ठों की संख्या कम होती है। व्यतिकरण प्रतिरूप में लैम्डा बाई ए कोण पर दीप्त फ्रिंज प्राप्त होती है, जहां ए दोनों स्लिटों के बीच की दूरी है। विवर्तन प्रतिरूप में लैम्डा बाई ए कोण पर प्रथम निम्निष्ठ प्राप्त होता है, जहां ए एकल स्लिट की चौड़ाई है।